दोस्तों, हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से स्कूल टीचर्स के रिक्रूटमेंट की एक बम्पर वैकेंसी आई हुई है और इस वैकेंसी की खास बात यह है कि इसके सारे पोस्ट परमानेंट पोस्ट हैं, यानी कि यदि ये नौकरी आपको मिलती है तो आप परमानेंट टीचर बनते हैं। इसलिए काफी वैकेंसीज हैं और ऑलमोस्ट सभी सब्जेक्ट्स में है, इसलिए धैर्य के साथ शुरू से अंत तक इस वीडियो को देखिए, शायद आपके काम का कोई पोस्ट यहाँ जरूर होगा और वो ड्रीम जॉब आपको जरूर मिलेगी जिसकी तलाश आपको आज तक है। दूसरी बात ये कि मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि यदि आप कमेंट बॉक्स में अपना स्टेट और अपना डिस्ट्रिक्ट लिख देंगे तो आपकी जरूरतों के हिसाब से आपके स्टेट और आपके डिस्ट्रिक्ट में इस तरह की जो Job Vacancy आएंगी तो वो हम आपके लिए लेकर आएंगे। चलिए शुरू करते हैं सीधे। ये देखिए एडवर्टीजमेंट नंबर 42/2023 है और ये vacancy post graduate teacher in subject of history है। ये इतिहास में PGT की जो रिक्वायरमेंट है इसकी ये पोस्ट है और ये देखिए ऑनलाइन एप्लीकेशन इसकी कल से शुरू हो जाएगी भरनी, 28/6 से आप इसे भर सकते हैं और इसकी क्लोजिंग डेट 18/7 है, यानी कि 18 जुलाई तक ये फॉर्म भरी जाएगी। अब देखिए यहां इन्होंने एक खास बात कही है कि ये जो वैकेंसी है ये पहले भी निकाली गई थी 19/11/2022 को। तो candidates who had applied earlier in response to the advertisement of 31/2022 issued by HPSC would have to submit fresh application. यदि आपने 2022 में भरा था इस फॉर्म को तो उसको निरस्त कर दिया गया है, कैंसिल कर दिया गया है और आपको भी ये जरूर भरना होगा। तो सभी कैंडिडेट्स के लिए ये भरना जरूरी है। अब इंपॉर्टेंट बात कर लेते हैं। एक बात इन्होंने ये बता दी कि क्लोजिंग डेट 18/7/2023 को ग्यारह बज के पचपन मिनट पर में है। और अब जो वैकेंसीज का डिटेल है वो देख लेते हैं। ये देखिए कुल 53 पोस्ट हैं, तिरपन पोस्ट हैं पोस्ट ग्रेजुएट टीचर हिस्ट्री में और ये कैटेगरी वाइज इन्होंने इसका डिवीजन भी दिया हुआ है। ये देखिए टोटल 53 पोस्ट हैं, जिसमें जनरल के लिए 29 है, एससी के लिए 11 है, बीसी के लिए 5 है, बीसीबी के लिए 3 है, ईडब्ल्यूएस के लिए 5 कैटेगरी है। इस तरीके से ये यहां तक डिवीजन इन्होंने दिया हुआ है। तो आप जिस भी कैटेगरी में पढ़ते हो उस हिसाब से इसको देख लें।
अब देख लेते हैं आगे कि इसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या है इस पोस्ट के लिए। तो PGT हिस्ट्री के लिए पोस्ट है, तो इसके लिए एमए हिस्ट्री मिनिमम 50% होना जरूरी है और इसके साथ साथ आपका बीएड होना भी जरूरी है। एक क्वालिफिकेशन उन्होंने ये रखी है कि matric with Hindi oblique Sanskrit और ten plus two oblique B A और MA with Hindi as one of the main subject, यानी कि मैट्रिक में आपने हिंदी या संस्कृत जरूर पढ़ी हो या फिर इंटरमीडिएट में टेन प्लस टू में बीए में या फिर एमए में हिंदी एक सब्जेक्ट आपकी जरूर रही हो। एक खास बात जो बताया गया है वो ये है कि इस पोस्ट पे आप देखिए कि इस पोस्ट के लिए इन्होंने एचटेट या एस्टेट, हरियाणा टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट या फिर school teacher eligibility test pass करना कंपलसरी किया है, जबकि PGT के लिए प्रायः देखा गया है कि किसी भी जगह पर जो टेट होता है वो कंपलसरी नहीं होता है, बट HPSC ने इस क्वालिफिकेशन को PGT के पोस्ट के लिए भी कंपलसरी किया है। एक खास बात तो ये हो गई। अब हम आपको बता देते हैं कि स्कीम या पैटर्न ऑफ एग्जाम क्या होगा। दोस्तों, PGT हिस्ट्री के लिए दो लेवल पे एग्जाम होगा। पहले लेवल पे एक स्क्रीनिंग टेस्ट होगा जिसमें कि कुल 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ये सारे क्वेश्चन एमसीक्यू के होंगे। इसमें 80% आपको सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन होगा और इसका जो सिलेबस है ये एनेक्सर 1 में दिया हुआ है। एनेक्सर 1 इसी एडवर्टीजमेंट के लास्ट में है। ये एडवर्टीजमेंट हम अपने Telegram Group में डाल देंगे और उस Telegram Group का जो लिंक है ये आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे ऊपर मिल जाएगा। तो यदि आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस लिंक पर क्लिक कर दें तो सीधे आप हमारे Telegram Group में चले जाएंगे, उसे ज्वाइन कर लीजिए और इस पीडीएफ को आराम से पढ़ करके फिर आप अपना फॉर्म भरिए। तो 80% जो क्वेश्चन है वो तो एमसीक्यू का हो गया। इसके अलावा ये देखिए एनेक्सर 1 के अलावा जो सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे उससे इतर जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो एजुकेशन साइकोलॉजी के होंगे, पेडागोजी के होंगे, जीके के होंगे, मेंटल एबिलिटी टेस्ट होगा, लॉजिकल रीजनिंग टेस्ट होगा। तो ये सारी चीजें आपसे पूछी जाएंगी और ये टेस्ट जो है वो 2 घंटे का होगा। टोटल मार्क्स 100 का होगा और all questions carry equal marks कह रहा है। इसका मतलब इन्होंने ये कहीं भी नहीं लिखा है कि कोई मार्क्स में अंतर आएगा, लेकिन एक खास बात यह है कि 0.25 मार्क्स डिडक्ट भी किया जाएगा, तो माइनस मार्किंग है, तो इस चीज का सभी कैंडिडेट्स ध्यान रखेंगे तैयारी करते समय में। और दूसरा जो पेपर होगा वो सब्जेक्ट नॉलेज टेस्ट का होगा और ये सब्जेक्ट नॉलेज टेस्ट जो होगा वो आपका 3 घंटे का होगा और यहाँ पर कुल 150 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा और उसका सिलेबस जो एनेक्सर 1 में है ये वैसा ही रहेगा और ये एग्जामिनेशन जो है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में आपसे लिया जाएगा। तीसरा स्टेज जो होगा ये इंटरव्यू या वाइवा वोस का होगा।
ये देखिए, और वाइवा वोस का जो वेटेज होगा वो 12.5% का होगा। तो इस तरह से पहला स्क्रीनिंग होगा, दूसरा आपका सब्जेक्ट नॉलेज का टेस्ट होगा और तीसरा आपका इंटरव्यू या वाइवा वोस होगा जिसकी वेटेज 12.5% की होगी। PGT हिस्ट्री के पोस्ट के लिए जो स्केल ऑफ पे है वो 47,600 से 1,51,100 तक का है और इसके साथ साथ जो दूसरे अलाउंसेस होते हैं सरकार के वो आपको मिलेंगे। अब देखिए एज लिमिट की बात कर लेते हैं तो एज लिमिट 18 साल से शुरू करके और 42 साल तक, यानी कि मिनिमम 18 साल, मैक्सिमम 42 साल। और आपकी एज लिमिट की जो काउंटिंग होगी वो 18/7/2023 को होगी। ये कुछ एज रिलैक्सेशन भी है, उसको देख लें। आप अगर शेड्यूल कास्ट ऑफ हरियाणा है तो आपको 5 साल की छूट मिलेगी। अगर आप बैकवर्ड क्लास ऑफ हरियाणा के कैंडिडेट हैं तो 5 साल की छूट मिलेगी। अगर आप दिव्यांग कैटेगरी में आते हैं तो आपको 10 साल की छूट मिलेगी। इस तरह से आप देख सकते हैं wives of military personnel who are disabled while in military service, उनको 5 साल की छूट मिलेगी। जो विडोड हैं उनके लिए 5 साल की छूट है। तो जुडिशियली सेपरेटेड वुमेन को भी 5 साल की छूट दी गई है। तो ये रिलैक्सेशन है। आप देख सकते हैं कि अगर आप किसी कैटेगरी में पढ़ते हैं तो आपके लिए ये छूट होगी। अनमैरिड वुमेन जो हैं उनके लिए 5 साल की छूट दी गई है। एक्स सर्विसमैन को भी छूट दी गई है, तो एक्स सर्विसमैन इसको अच्छी तरह से देख लें और समझ लें कि उनको किस तरह की छूट दी गई है। अब मेन तो यही है कि 18 साल से लेकर के और बाईस, बयालीस साल की उम्र तक का आपको एज का लिमिट दिया गया है। इसके बाद अकॉर्डिंगली इन्होंने रिजर्वेशन भी दिया है। आप जिस कैटेगरी में फॉल करते हैं उसके हिसाब से रिजर्वेशन का जो डिटेल है वो ऊपर दिया गया है, आप उसको उस हिसाब से अच्छी तरह से देख सकते हैं। एक खास बात जो इस, इसमें बताई गई है वो है एप्लीकेशन फी के बारे में। और एप्लीकेशन फी देखिए मेल कैंडिडेट्स के लिए 1000 की रखी गई है और फीमेल कैंडिडेट के लिए 250 रुपीज की रखी गई है। इसके अलावा जो for male candidates of S C B C A non creamy layer, B C B non creamy layer, E S M categories जो हैं, और ये सारे सिर्फ हरियाणा के रेजिडेंट होने चाहिए, उनके लिए दो सौ पचास रुपए की रखी गई है। और जो दिव्यांग कैंडिडेट्स होंगे, पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज, जिनका कम से कम 40% की डिसेबिलिटी है और वो हरियाणा के निवासी हैं, तो उनको नील, यानी कि दिव्यांगजनों के लिए कोई फीस नहीं रखी गई है। तो ये एक इंपॉर्टेंट बात है, ये अपना ध्यान रखें फी पेमेंट करते समय। बाकी ये जो आप नीचे देख रहे हैं ये सारा जनरल इंस्ट्रक्शंस वगैरह हैं और इनको अच्छी तरह से पढ़ लें, समझ लें। और ये कह रहे हैं कि withdrawal of application, no request for withdrawal of candidates, जब आप फॉर्म भर देंगे तो आपको विड्रॉल नहीं करने दिया जाएगा। Secretary Haryana public service commission Panchkula की तरफ से ये वैकेंसी आई है। अब मैं एक दूसरी आपको वैकेंसी दिखा देता हूं। ये PGT हिस्ट्री की बात हम लोगों ने कर ली और ये देखिए, ये जो पोस्ट है 31/23, ये post graduate teacher physical education के बारे में है। ये फिजिकल एजुकेशन PET जिसको हम लोग कहते हैं उनके PGT के लिए है। क्लोजिंग डेट 18/7/2023 की ही है। और दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज है, देखिए एक फैसिलिटेटर काउंटर इन्होंने शुरू किया है, HPSC ने एक फैसिलिटेटर काउंटर शुरू किया है और इसके लिए ये नंबर दिया गया है, ये 180018000431, या फिर यहाँ पर मैं एक ईमेल आईडी भी दी गई है। अगर आपको कोई डाउट है तो आप यहाँ पर मैं ईमेल भी कर सकते हैं या फोन करके अपनी समस्या का समाधान पा सकते हैं। समय 10 बजे से लेकर के और शाम के 4 बजे तक रखा गया है। देखिए बहुत अच्छी वैकेंसी है, मैंने आपको बताया था। ये जो post graduate teacher physical education में 680 पोस्ट हैं और ये रेस्ट ऑफ हरियाणा कैडर के लिए है, यानी कि पूरे हरियाणा के लिए है एक्सेप्ट मेवात। और ये वैकेंसी डिटेल्स दी गई, दी गई है। देखिए जनरल के लिए 374, एससी के लिए 136, बीसीए के लिए 68, बीसीबी के लिए 34, ईडब्ल्यूएस के लिए 68 और इस तरह से हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशंस जो अलग-अलग कैटेगरीज में दी गई हैं उनका डिटेल भी यहाँ पर मैं दिया हुआ है। इसको आप अच्छी तरह से देख सकते हैं। आपके जो डिफरेंसेस है, जो बाइफर्केशन है पोस्ट का, वो यहाँ आपको क्लियर हो जाएगा। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट एक बात कही गई है वो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में है। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में देखिए, आपको एमए फिजिकल एजुकेशन होना चाहिए या फिर आपको एमपीएड होना चाहिए और एमपीएड में आपके 50% मार्क्स होने चाहिए और साथ में आपने बीपीएड पहले जरूर किया हो तो ये होता ही है, जिन बच्चों ने बीपीएड किया है उन्होंने एमपीएड किया हुआ होता है, या फिर अगर आप डिप्लोमा इन फिजिकल एजुकेशन हैं तो भी आपका ये क्वालिफिकेशन पूरा माना जाएगा। लेकिन एक खास बात यहां पर मैं जो है वो यही है कि PGT फिजिकल एजुकेशन के लिए भी एचटेट और एसटेट की जरूरत पड़ेगी। बाकी जो चीजें हैं वो देखिए 18 जुलाई की इसकी क्लोजिंग डेट है और स्क्रीनिंग टेस्ट यहां भी 3 स्टेजेस में होगा, जिसमें कि पहले स्टेज में 100 एमसीक्यू क्वेश्चन पूछे जाएंगे, दूसरे स्टेज में ये टोटल 100 मार्क्स का होगा, दूसरे स्टेज में देखिए फिजिकल एजुकेशन का सब्जेक्ट नॉलेज टेस्ट होगा जो 3 घंटे का होगा और उसमें कुल 150 क्वेश्चन होंगे और इंटरव्यू जो होगा उसका वेटेज 12.5% का होगा। इसका भी स्केल पे 47,600 से 1,51,100 का है। बाकी जो चीजें हैं इसमें वो उसी तरह से हैं जो PGT हिस्ट्री के बारे में मैंने आपको बताई। एज लिमिट भी इसका 18 ईयर से लेकर के और 42 इयर्स का है। अब एक और देख लेते हैं और अगला जो वैकेंसी है वो ये देखिए, ये 26/23 post graduate teacher computer science का है और ये रेस्ट ऑफ हरियाणा कैडर के लिए है। तो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर जो कंप्यूटर साइंस में है, इसका एडवर्टीजमेंट नंबर 26/2023 है। और ये देखिए 28/6/2023 से फॉर्म भरना शुरू होगा, 18/7/2023 तक फॉर्म भरा जाएगा। अब यहां पर मैं एक खास बात इन्होंने ऊपर बताई है, ये देखिए कि candidates have to compulsorily register, आपको पहले अपना रजिस्ट्रेशन कराना होगा। इसके लिए आप regn.hpsc.gov.in या फिर सीधे सीधे ये वाला जो वेबसाइट दिया हुआ है hpsc.gov.in खोलिए, वहां पर जाकर के आप अपना रजिस्ट्रेशन कराइए। रजिस्ट्रेशन के बाद आपको एक लॉगिन आईडी मिलेगा और आपका एक पासवर्ड होगा। तो लॉगिन आईडी और पासवर्ड की मदद से आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और उसके बाद ये वाला फॉर्म भर सकते हैं। चलिए तो एक खास बात देख लेते हैं कि कितने पोस्ट हैं यहाँ पे। ये देखिए 1633 पोस्ट। जब मैं कह रहा था कि इसकी बम्पर वैकेंसी है तो इसका यही मतलब है कि काफी सारी पोस्ट हैं। PGT कंप्यूटर साइंस के लिए 1633 पोस्ट हैं। ये देखिए, जिसमें जनरल के लिए 898 पोस्ट है, एससी के लिए 327 पोस्ट है, बीसीए के लिए 163 पोस्ट है, बीसीबी के लिए 82 पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस के लिए 163 पोस्ट है। और इसके बाद 33% हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन भी है, ईएसएम के लिए 5% हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है और पर्सन विथ बेंचमार्क डिसेबिलिटी के लिए 4% का हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है। अपनी कैटेगरी के अनुसार कितनी पोस्ट आपकी कैटेगरी में है वो आप देख सकते हैं। टोटल पोस्ट 1633 ही है। और एसेंशियल क्वालिफिकेशन देख लेते हैं PGT कंप्यूटर साइंस के लिए। देखिए आपको एमएससी कंप्यूटर साइंस होना होगा और रेगुलर 2 इयर्स का कोर्स आपने जरूर किया हो, यानी कि डिस्टेंट वाले इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे, या फिर आपने रेगुलर 3 इयर्स का एमसीए किया हुआ हो, या फिर आपने बीटेक की हो या बीई की हो कंप्यूटर साइंस में, कंप्यूटर इंजीनियरिंग में या फिर आईटी में, और आपके 55% मार्क्स मास्टर्स डिग्री पे जरूर होने चाहिए। इसके साथ ही मैट्रिक आपने हिंदी या संस्कृत मैट्रिक में जरूर पढ़ी हो। और एक खास बात जो बार बार मैं कह रहा हूं सभी वैकेंसीज के लिए, वो HTET या STET पास करना PGT कंप्यूटर साइंस के लिए भी जरूरी है। तो इस बात का सभी लोग ध्यान रखें। एग्जाम पैटर्न सेम है, एमसीक्यू, सब्जेक्ट, आपका नॉलेज टेस्ट और इसके बाद आपका इंटरव्यू या वाइवा वोस। और इसके लिए जो कुल पोस्ट हैं वो 1688 मैंने आपको बताया, और इसका स्केल पे जो है वो 47,600 से लेकर के 1,51,100 तक का है। तो दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट वैकेंसी जो आई है गवर्नमेंट सेक्टर में, जो परमानेंट वैकेंसी है, उसकी चर्चा हमने की। आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन जरूर दबा दें ताकि आगे आने वाली जो वीडियोज होंगी उनका नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलता रहेगा। All the best.